हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो स्टूडेंट, हम सब क्या पढ़ रहे थे? Class 8 subject math. और सब्जेक्ट मैथ में हम क्या किए थे? दो चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम तीसरे चैप्टर के बारे में बात करेंगे। और तीसरे चैप्टर का क्या नाम है? Squares and square root. तो कैसे स्क्वायर निकाला जाता है और कैसे उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, इन सभी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो अगर अभी तक आप पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी वीडियो का लिंक दे दिया हूं और लिंक ओपन करके आप उन सभी वीडियो को अच्छे तरीके से देख सकते हैं। अदरवाइज़ आप चैनल ओपन कर लीजिए, चैनल पर प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहां से आप सभी वीडियो को एकदम सीरियल वाइज देख सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब देखिए हम क्या किए हैं, यहाँ लिख लिए हैं चैप्टर थर्ड, और चैप्टर थर्ड का क्या नाम है? Squares and square root. अब स्क्वायर एंड square root क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहले हम पढ़ेंगे squares क्या होता है। जैसे कि आप सब पिछली वीडियो में पढ़ चुके हो, अगर टू इंटू टू है, अगर बेस सेम है तो पावर क्या होगी, ऐड हो जाएगी। तो ऐसे अगर आपका बेस सेम है तो पावर जब ऐड करेंगे, ये देखिए टू का स्क्वायर हो गया, और टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर हो जाएगा। क्लियर, ये आप पढ़े हैं। तो ऐसे हम क्या करेंगे और अच्छे से समझेंगे। पहले हम समझ लेते हैं स्क्वायर होता क्या है। देखिए स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर किसे कहते हैं? If a number is multiplied by itself, अगर कोई भी नंबर खुद का मल्टीप्लाई हो, that product so that product so obtain, मतलब उससे जो प्रोडक्ट हमको प्राप्त होता है उसी को हम क्या कहते हैं, स्क्वायर ऑफ दैट नंबर. क्या है, उस नंबर का ए स्क्वायर है, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्क्वायर बोलते हैं। क्लियर है? एक बार फिर से बताता हूँ। कहा गया अगर किसी भी नंबर का खुद का मल्टीप्लाई हो और जो प्रो, जो प्रोडक्ट हमको प्राप्त होता है उसी को हम क्या कहते हैं, उस नंबर का स्क्वायर है। क्लियर? जैसे एग्जाम्पल समझते हैं तो यहाँ पर देखो एग्जाम्पल से हम अच्छे से समझ के समझ लेते हैं, अभी पूरा आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने कहा अगर यक्स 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 का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे आप थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए पावर ऐड हो जाएगी, मतलब थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। तो थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन होता है। ऐसे सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन, जब सिक्सटीन का करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा और इसका स्क्वायर कितना होता है, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। ऐसे zero point seven, zero point seven multiple zero point seven, जब इसका स्क्वायर, जब इसको हम लिखेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा zero point zero point seven का होल स्क्वायर, और जब इसको हम इसका स्क्वायर लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर नाइन। ऐसे आपका फ्रैक्शन में देखो दिया गया है four by five into four by five, base same है तो पावर ऐड हो जाएगी फोर बाई फाइव का होल स्क्वायर। जब इसको हम इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। तो उम्मीद करते हैं आपको स्क्वायर के बारे में समझ में आ गया होगा, इसके बारे में आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं तो आगे आपका क्या है, परफेक्ट स्क्वायर। अब परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, देखो परफेक्ट स्क्वायर किसे कहते हैं? जितने भी आपके a natural numbers is called a perfect square. जितने भी आपके नेचुरल नंबर हैं उसी को परफेक्ट स्क्वायर कहा जाता है। जैसे अब कहा जाए कि वन, ए वन क्या है आपका, मतलब यहाँ पर देखिए वन का स्क्वायर क्या होता है, मगर मतलब वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा। ये सब क्या दिए हैं आपका स्क्वायर दिया गया है, मतलब ये सब आपके नेचुरल नंबर हैं। तो अगर मैं टू का स्क्वायर करूँ कितना आएगा, फोर आएगा। ऐसे थ्री का स्क्वायर करूँगा तो कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। फोर का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। ऐसे फाइव का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ऐसे सिक्स का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। इट मीन्स ये आपका क्या है, Squares हैं, ठीक है। इस नंबर का अगर दो बार आप स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, मतलब ये सब आपका स्क्वायर दिए गए हैं। अगर आपका वन का स्क्वायर पूछा जाए वन हो जाएगा, अगर फोर का स्क्वायर क्या होता है तो टू बताएंगे, नाइन का स्क्वायर क्या होगा थ्री होगा, सिक्सटीन का स्क्वायर क्या होगा फोर होगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर फाइव होगा, थर्टी सिक्स का स्क्वायर सिक्स होगा। तो ये सब देखिए आपका क्या है, नेचुरल नंबर है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसके बारे में इसके बाद हम बात करते हैं how to find how to find perfect square, मतलब कैसे हम परफेक्ट स्क्वायर को फाइंड करते हैं। तो देखो परफेक्ट स्क्वायर को फाइंड करने के लिए हम एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे आपका 25 हो गया, 36 हो गया, 81 हो गया, 900 हो गया, three thousand, three thousand six hundred seventy five. इसका हमको क्या करना, परफेक्ट स्क्वायर निकालना। तो चलो हम क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। देखिए जब हम 25 का मतलब इसको कैसे निकालना, जैसे हम एलसीएम निकालते सेम उसी प्रकार से इसको निकालना है। तो 5 का टेबल जब आप 5 टाइम पढ़ेंगे तो कितना होगा, फाइव, फाइव का टेबल फाइव टाइम पढ़ेंगे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। फिर फाइव, फाइव का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे कि फाइव आ जाए, तो हम क्या करेंगे, फाइव का टेबल वन टाइम पढ़ेंगे तो फाइव आ जाएगा, ठीक। फिर इसको ऐसे लिख, ऐसे निकाल कर फिर हम ऐसे लिखेंगे इसको प्रोडक्ट के रूप में। देखो five, is five is equal to five into five into five into one. One का कोई मतलब नहीं है, अगर आप किसी भी नंबर में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा आपका, वही नंबर आएगा। देखो फाइव कितनी बार आया है, टू टाइम आया है। तो हम क्या करेंगे, जो आपका दो दो का पेयर लेना है तो ये दो का पेयर हुआ फाइव इंटू फाइव। अब देखिए बेस सेम है तो यहाँ पर हो गया फाइव का स्क्वायर, मतलब अगर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का आपसे स्क्वायर पूछा जाए तो किसका होगा, फाइव का होगा। क्लियर। ऐसे आप देखो थर्टी सिक्स का एलसीएम की तरह निकाल लोगे तो हम जब इसको टू से डिवाइड करेंगे एटीन हो जाएगा, फिर टू से डिवाइड करेंगे आपका नाइन हो जाएगा। जब हम थ्री का टेबल थ्री बार पढ़ेंगे नाइन आ जाएगा, थ्री को वन बार टेबल पढ़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है।
अब देखो पेयर बनाओ, देखो इसको क्या करो, प्रोडक्ट के रूप में लिख लो। देखो मैंने क्या किया, प्रोडक्ट के रूप में लिख लिया, क्लियर। अब क्या करना है, देखो दो दो का पेयर बनाना। स्क्वायर का मतलब जब आप एलसीएम निकाल के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखोगे तो उसका क्या करोगे, स्क्वायर का मतलब दो, एक ही नंबर का सेम नंबर का पेयर बनाओगे। जैसे देखो टू टू सेम है तो इसका पेयर हो गया, और थ्री थ्री सेम है तो इसका पेयर हो गया। तो इसमें से एक नंबर निकाल लो, इसमें से एक नंबर निकाल लोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री, और इसमें से एक नंबर निकाल लोगे टू इंटू थ्री। अब देखो ये दोनों सेम है, मतलब ये पूरा आपका क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। तो बेस सेम है तो पावर ऐड कर देंगे, मतलब मल्टीप्लाई कर दो, थ्री टू जा सिक्स और टू थ्री टू जा सिक्स। अब देखो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी। तो अगर आपसे कोई पूछे कि थर्टी सिक्स का स्क्वायर क्या होगा तो आप क्या बताओगे, सिक्स। अगर सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा। ऐसे सिमिलरली हम क्या करेंगे, एट्टी वन का करेंगे। तो देखो पहले हम टू से करेंगे, टू के टेबल में एट्टी वन आता ही नहीं, तो थ्री के टेबल में आपका ये थ्री से डिवाइड जब करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में जब ट्वेंटी सेवन में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो एट्टी वन हो जाएगा। ऐसे हम क्या करेंगे, जब इसको थ्री से डिवाइड करेंगे कितनी बार, नाइन, थ्री का टेबल नाइन बार पढ़ेंगे ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। फिर थ्री का टेबल थ्री बार पढ़ेंगे नाइन हो जाएगा। फिर थ्री का टेबल वन, वन टाइम पढ़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा। तो इसका देखो ऐसे प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख लो, तो हमने क्या किया, प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख लिया। अब ऐसे पेयर बना लो, जैसे आप क्या करोगे, दो दो का ही पेयर बनाओगे, क्यों, क्योंकि आप स्क्वायर पढ़ रहे हो, ठीक। स्क्वायर में दो दो का ही पेयर बनता है, तो इसमें से एक कॉमन कर लो, इसमें से एक कॉमन कर लो, थ्री इंटू थ्री एक ब्रैकेट में, फिर इसमें से एक एक बचा थ्री इंटू थ्री। अब थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, नाइन का स्क्वायर। हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे डायरेक्टली, तो आपको समझ में नहीं आता, इसीलिए मैंने क्या किया, एकदम आपको बेसिक से बताने की कोशिश किया हूँ, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक। तो उम्मीद करते हैं अगर आपका नाइन का स्क्वायर पूछा जाएगा तो कितना बताएंगे आप, एट्टी वन। अगर आपसे पूछा जाएगा एट्टी वन का स्क्वायर क्या होता है तो नाइन बताएंगे, क्लियर। अब आ, अब आ जाते हैं हम नाइन हंड्रेड का देखते हैं। तो देखो नाइन हंड्रेड का, फिर नाइन हंड्रेड को हम क्या करेंगे, इसी प्रकार से एलसीएम निकाल लेंगे, जैसे कि आप लोग को अच्छे तरीके से एलसीएम निकालने आता होगा। फिर हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट के रूप में लिखेंगे। फिर हम क्या करेंगे, दो दो का पेयर बनाएंगे सेम नंबर का, दो दो का पेयर, दो दो का पेयर। अब इसमें से क्या करेंगे, एक एक हम एक एक नंबर ले लेंगे, पेयर में से एक एक ले लेंगे। तो इस पेयर में से एक टू ले लिए, इस पेयर में से एक फाइव ले लिए, थ्री के पेयर में से एक थ्री ले लिए। तो देखो इसको एक ब्रैकेट में कर लिए, अभी एक एक पेयर बचा है तो उसको हम क्या किए, ऐसे लिख लिए। अब देखो इन सभी का मल्टीप्लाई करो, फाइव टू जा टेन, और इसके बाद टेन, टेन का टेबल थ्री बार पढ़ो थर्टी, फिर ऐसे सिमिलरली यहाँ थर्टी। अब देखो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगा, तो आपका कितना हो गया, हो जाएगा थर्टी का स्क्वायर। अगर आपसे पूछा जाए थर्टी का स्क्वायर कितना होता तो आप कितना बताएंगे, नाइन हंड्रेड।
ऐसे ही अगर आपसे पूछा जाए नाइन हंड्रेड का स्क्वायर कित क्या होगा तो आप बताओगे थर्टी। अब सिमिलरली उसी प्रकार से हम क्या करेंगे, three thousand, three thousand six hundred seventy five को एलसीएम निकालेंगे और इसका पेयर बनाएंगे। तो देखो यहाँ पर जिसका पेयर बन रहा है, अगर जिसका पेयर नहीं बना तो समझ जाना ए नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ए परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ए परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। क्लियर? क्योंकि देखो यहाँ पर आपका थ्री का पेयर ही नहीं बना, तो जित जब पेयर बनेगा तभी ये आपका स्क्वायर बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। देखो फाइव फाइव का इस पेयर बना, सेवन सेवन का पेयर बना। अब इसमें से हम क्या करेंगे, जिसका पेयर ही नहीं बन रहा तो ये आपका स्क्वायर है ही नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जिस नंबर का पेयर नहीं बन रहा है हमको क्या करना पड़ेगा, एक थ्री और लाना पड़ेगा। ये तो आप सब जानते हैं, जब हम एक थ्री और लाएंगे तब ये जाके स्क्वायर होगा। तो हम क्या करेंगे, यही जो एक थ्री जिसका पेयर नहीं बनेगा, जिसका हम एलसीएम निकालें, इस नंबर में मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो जैसे कि हम नीचे मल्टीप्लाई कर दिए तो अब आपका आ गया इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर है। देखो अब थ्री का पेयर बन गया और फाइव का पेयर बन गया, सेवन का पेयर बन गया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एक एक नंबर यहाँ से ले लिए तो देखो three five into three into से three into five into seven, फिर three into five into seven. तो अब इसमें से क्या करो, इसका मल्टीप्लाई करोगे वन हंड्रेड फाइव, इसका वन हंड्रेड फाइव, तो देखो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, तो ए हो जाएगा वन हंड्रेड फाइव का स्क्वायर कितना होता है, इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। ऐसे आप क्या कर सकते हो, अगर मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हो तो आपका, अगर आप मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं तो आप इस जो जिसका पेयर नहीं बना हो उसको डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा वन थाउजेंड टू हंड्रेड ट्वेंटी five, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। जैसे आपका five into five, seven into seven, ये जब आप एलसीएम करेंगे तो सेम यही प्रोडक्ट आएगा। क्लियर है? तो ऐसे सिमिलरली यहाँ से एक एक कॉमन कर लेंगे, एक एक कॉमन करके हम निकाल लेंगे और वो आपका क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है? उम्मीद करते हैं आपको परफेक्ट स्क्वायर समझ में आ गया होगा और ऐसे ही आपको exercise में मिलेगा और ऐसे ही हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब आगे बात करते हैं प्रॉपर्टी। अब प्रॉपर्टी से पहले आपको मैं स्क्वायर बता देता हूँ कितने का, वन से लेके हंड्रेड तक का आपका स्क्वायर, और उसमें से उसमें से आपको लगभग थर्टी तक स्क्वायर, थर्टी तक स्क्वायर लर्न हो जाना चाहिए। ठीक है, जो आपको एग्जाम में काम देगा। जैसे देखिए ये आपके सभी स्क्वायर हैं, ये देखिए कहाँ से लेके आपके बुक में दिया होगा, अगर आपके बुक में दिया है वहाँ से आप क्या करिए, इन सभी स्क्वायर को पढ़ लो। अब पूरा पढ़ना नहीं है, बस केवल आपको क्या करना है, थर्टी तक स्क्वायर आप जानते रहिए। ठीक है, इतने ही मैं, इतना मैक्सिमम है। अब यहाँ से लेके वन से लेके आपका हंड्रेड तक का स्क्वायर दिया गया है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप क्या करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ए वन से लेके हंड्रेड तक स्क्वायर दिया है, तो देखो ये सब आपका स्क्वायर है और ये नंबर लिखा गया है वन टू थ्री करके आपका हंड्रेड तक, और उन सभी का स्क्वायर दिया है। क्लियर है? तो उम्मीद करते हैं आपको स्क्वायर समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम क्या करते हैं, स्क्वायर की प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप नहीं पढ़ेंगे प्रॉपर्टी तो आगे आपकी exercise आने वाली है, उसको आप समझ ही नहीं पाएंगे। जब तक आपको प्रॉपर्टी नहीं याद रहेगी तब तक आप exercise सॉल्व नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? तो आप अच्छे से इसको समझ लीजिए। देखो यहाँ पर हमने क्या किया है, लिखा है properties of square नंबर, मतलब जो स्क्वायर की प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनको हमको डिस्कस करना है। टोटल आपको नाइन प्रॉपर्टी पढ़ना है। बहुत इजी है, ध्यान से सुनिए, देखिए, और एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताऊंगा। जैसे प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट, अब प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट क्या कहती है, look at the unit units place of a number. आपको कोई भी नंबर दिया जाएगा उसका केवल लास्ट यूनिट देखना। क्या देखना है? यूनिट प्लेस देखना, जैसे कि आप सब जानते हैं जो इंड नंबर है। क्लियर? If इंड्स, अब जो यूनिट प्लेस है वो किससे इंड होगा? टू थ्री सेवन एंड एट। अगर कोई भी नंबर टू थ्री सेवन एट से इंड होता है then it is not perfect square. ये पहली प्रॉपर्टी हुई। पहली प्रॉपर्टी क्या कही, अगर कोई भी नंबर दिया गया और वो नंबर टू थ्री सेवन एट से इंड होता है तो वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, ये याद रखिएगा। क्लियर है? जैसे यहाँ पर मैं आपसे बात करूं तो देखो सभी नंबर का इंड में चेक करो, ये बताओ आपका सेवन, ये आपका सेवन क्या परफेक्ट स्क्वायर है? ये आपका परफेक्ट स्क्वायर है। तो आपको अभी मैं बताया टू थ्री सेवन एट जिस, जिस भी नंबर के अंत में आ जाएगा वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। It means ये आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब देखो इसका वन आया है, फोर आया है, वन आया है, फोर आया है, वन आया, it means ये सब क्या है, ये सब परफेक्ट स्क्वायर हैं, ये सब परफेक्ट, ये सब परफेक्ट स्क्वायर हैं। क्लियर है? तो आपको केवल एक बात याद रखना है, जिस भी नंबर के अंत में टू थ्री सेवन एंड एट आ जाए या यूनिट प्लेस टू थ्री सेवन एट आ जाए वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं रहेगा। क्लियर है? तो पहली प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद सेकंड प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं। देखो सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, सेकंड प्रॉपर्टी आपको बताती है कि the number of zeros, The number of zeros at ends of a perfect square always even. अगर कोई भी नंबर, कोई भी नंबर जीरो से एंड होता है या कोई भी नंबर जीरो से ख़त्म होता है, वो ऑलवेज क्या रहेगा, इवन रहेगा। ठीक है, वो परफेक्ट स्क्वायर भी रहेगा और किस नंबर का रहेगा, इवन नंबर का। जैसे यहाँ पर देखो आपका हंड्रेड भी इवन नंबर है, नाइन थाउजेंड भी इवन नंबर है, और आपका ये जो one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, ये जो नंबर दिया गया आपका थ्री करोड़, ये भी आपका देखो सब एंड हो रहे हैं जीरो से, जीरो से ये हो गए आपका क्या, परफेक्ट स्क्वायर, और ये इवन नंबर इसका आएगा, इवन नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है। क्लियर है? उम्मीद करते हैं तीसरी प्रॉपर्टी भी समझ में आ गई होगी। कोई भी नंबर अगर जीरो से एंड होगा वो क्या होंगे, वो आपके परफेक्ट स्क्वायर हो जाएंगे। ठीक, अब इसके बाद हम प्रॉपर्टी नंबर थर्ड के बारे में बात करते हैं। देखो प्रॉपर्टी नंबर थर्ड क्या है, इसे ध्यान से सुनिएगा। Square of even number, square of even number, अगर किसी न, किसी इवन नंबर का स्क्वायर करते हैं तो ऑलवेज इवन नंबर ही होता है। क्लियर है? अगर इवन नंबर का स्क्वायर करेंगे तो वो इस वो इवन नंबर ही आएगा। ठीक, और स्क्वायर ऑफ ऑड नंबर, अगर किसी ऑड नंबर का हम स्क्वायर करेंगे तो ऑलवेज आपका ऑड ही नंबर आएगा। जैसे एग्जांपल समझो, ये देखो फाइव आपका क्या है, इवन है कि ऑड, ये फाइव आपका ऑड हो गया। ठीक है, फाइव आपका ऑड हो गया। ऐसा नंबर जो टू से पूरा पूरा डिविजिबल ना हो उसे हम क्या कहते हैं, ऑड नंबर। तो ये देखो ऑड नंबर का जब स्क्वायर करोगे तो ऑड ही आएगा। अब ये देखो आपका इवन नंबर है और इवन नंबर का स्क्वायर करेंगे तो आपका इवन नंबर ही आता है, जो कि आपकी थर्ड प्रॉपर्टी कहती है। और अगर सेवन आपका ऑड नंबर है तो सेवन का स्क्वायर करेंगे तो देखो फोर्टी नाइन भी आपका ऑड ही है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना आपको। इसके बाद एट देखो आपका इवन नंबर है तो इवन नंबर का जब हम स्क्वायर करते हैं तो इवन नंबर ही आता है। तो उम्मीद करते हैं आपको थर्ड प्रॉपर्टी भी समझ में आ गई होगी। इसके बाद हम बात करते हैं आपकी फोर्थ फोर्थ प्रॉपर्टी। अब फोर्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है इसको समझते हैं। इसमें दो केस है, आप अच्छे से समझना। तो फोर्थ प्रॉपर्टी में जो आपका पहला केस है, जो ए नंबर है, इसमें कहा गया इफ अ नंबर, अगर कोई भी नंबर डिवाइड बाई थ्री, अगर कोई भी नंबर थ्री से डिवाइड होता है, अगर कोई भी नंबर जब थ्री से डिवाइड करते हैं तो उसका जो रिमाइंडर आता है टू आएगा। ठीक है, अगर कोई भी नंबर आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो उसका रिमाइंडर टू आता है, then it is not perfect square. ठीक है, अगर कोई नंबर दिया गया है हमको, उसको क्या करना है, परफेक्ट स्क्वायर चेक करना है। अगर आप थ्री से डिवाइड करते हैं, अगर उसका रिमाइंडर टू आ गया तो समझ जाना वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। क्लियर है? ऐसे आपका सेकंड केस क्या कहता है कि कोई भी नंबर है जब उसे हम फोर से डिवाइड करते हैं और उसका उसका रिमाइंडर क्या आ जाए, टू आए या थ्री आए, तो वो भी क्या होगा, परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। समझ में आया?
प्रॉपर्टी नंबर फोर क्या कहती है, अगर आप किसी भी नंबर को तीन से डिवाइड करते हैं तो उसका रिमाइंडर अगर टू आएगा तो वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा वो नंबर। और ऐसे दूसरा केस कहा गया, अगर कोई भी नंबर फोर से डिवाइड करेंगे और अगर उसका रिमाइंडर क्या आता है, टू या थ्री आता है, तो वो कभी भी आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। क्लियर है यहाँ तक? उम्मीद उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गई होगी कि फोर्थ प्रॉपर्टी क्या होती है, थर्ड प्रॉपर्टी क्या होती है, सेकंड प्रॉपर्टी क्या होती है और फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है। अब प्रॉपर्टी नंबर फाइव के बारे में बात करते हैं। तो देखो प्रॉपर्टी नंबर फाइव क्या कहती है। प्रॉपर्टी नंबर फाइव कहा कि if n is a perfect square, कहा गया कि एन आपका परफेक्ट स्क्वायर है, ये जो आपका एन नंबर है ये आपका कोई परफेक्ट स्क्वायर है, ये नंबर आपका परफेक्ट स्क्वायर है, देन टू एन और उसे क्या किया गया, दो गुना बढ़ा दिया गया, can never be perfect square. अगर एन आपका परफेक्ट स्क्वायर है, अगर ये टू एन हो जाएगा तो वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता है। समझ में आई प्रॉपर्टी, समझ में आई? ठीक है, एन आपका परफेक्ट स्क्वायर है, बट अगर उसी को टू एन कर दोगे, मतलब उसको दो एन में दो से मल्टीप्लाई कर दोगे, वो कभी भी आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनेगा। क्लियर? फिर इसके बाद आपकी प्रॉपर्टी नंबर सिक्स। अब प्रॉपर्टी नंबर सिक्स क्या कहती है, ए परफेक्ट स्क्वायर नंबर, अगर कोई भी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, मतलब कोई भी नंबर का जिसका परफेक्ट स्क्वायर हो, वो नेवर निगेटिव, कभी भी वो निगेटिव नहीं होता है। ठीक है, जिसका परफेक्ट स्क्वायर बन जाता है वो कभी भी निगेटिव नहीं होगा। क्लियर? इसके बाद सेवन नंबर प्रॉपर्टी क्या कहती है, for every natural number n, मतलब जितने भी आपके नेचुरल नंबर हैं वो एन है, we have the sum of first n odd natural number, तो वो क्या हो जाएगा, स्क्वायर, वो स्क्वायर के बराबर होगा। जैसे अब अगर वन का स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन होगा, और सम फर्स्ट ऑड नंबर, ठीक है, इसमें क्या किया गया, first odd number natural number है, जैसे ये आपका हो गया स्क्वायर। जैसे आपका देखो ये टू है, ठीक है, अब टू का स्क्वायर, अब इसको हमको स्क्वायर, अगर इसका हमको स्क्वायर नहीं पता है तो हमको पता है फोर। फर्स्ट जितने भी ऑड नंबर हैं दो, अगर दो का स्क्वायर निकालना तो दो ऑड नंबर ऐड कर दो, एक वन और एक थ्री, तो ये आपको पता चल जाएगा कि टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है। देखो यहाँ पर वही चीज़ लिखा गया, टू ऑड नंबर, जब दो, दो ऑड नेचुरल नंबर को ऐड करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, वो एक स्क्वायर बन जाएगा। ऐसे आप अगर देखिए थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन होता है। अब इसमें क्या करना है, आपका first three odd natural number add करना है। जैसे आपका इस फर्स्ट ऑड नेचुरल नंबर हो गया, एक आपका सेकंड ऑड नेचुरल नंबर हो गया, a five, third odd number natural number हो गया। तो इनको, इन तीनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, नाइन, और ए हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। अब उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद इसके बाद प्रॉपर्टी नंबर एट के बारे में बात करते हैं। अब देखिए प्रॉपर्टी नंबर एट क्या कहती है, for every natural number n, जितने भी नेचुरल नंबर है उनको हम एन माने। अगर एन प्लस वन का स्क्वायर करें और माइनस एन का स्क्वायर करें तो हमको क्या मिलता है, n plus one plus n. ठीक है, समझ में आ रहा है। इसके बाद देखो एग्जाम्पल से समझें, अगर एन प्लस वन का होल स्क्वायर करें और माइनस एन का स्क्वायर करें और जब इसको ओपन करेंगे तो n plus one plus n एक ब्रैकेट में n plus n plus one minus n एक ब्रैकेट में। ठीक है, जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, वन प्लस नहीं n plus one plus n. ठीक, अब जैसे यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है, देखिए ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर की प्रॉपर्टी क्या होती है, ए प्लस बी एक ब्रैकेट में एक, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ये प्रॉपर्टी हो गई। अब जैसे हम एग्जाम्पल से बात कर लें, जैसे आपका फोर्टीन का स्क्वायर हुआ माइनस थर्टीन का स्क्वायर हुआ। अब हम क्या करेंगे, जब इन दोनों को ऐड कर देंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपका, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। फिर ऐसे ट्वेंटी एट का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर, इसको जब ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका, फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको एट, एट नंबर प्रॉपर्टी भी अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके बाद आगे बात करते हैं जो आपकी लास्ट प्रॉपर्टी है, और इसके बीच में आपको पाइथागोरस थ्योरम भी समझना है जिसको हम ट्रिपलेट कहते हैं। ठीक है, अब ये ट्रिपलेट क्या होता है इसको अच्छे से समझना क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए ये ट्रिपलेट जैसे M N P, M N P three natural number है, एम एन पी क्या है, थ्री नेचुरल नंबर है, उसी को हम क्या कहते हैं, पाइथागोरस, पाइथागोरस ट्रिपलेट। ठीक है, इफ एम का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर और पी का स्क्वायर, आप पाइथागोरस थ्योरम पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो अच्छे से जान लीजिए। कहा गया ट्रिपलेट क्या होता है, अगर थ्री और फोर दिया गया है तो थ्री और फोर और फाइव इसको कहते हैं ट्रिपलेट। अगर आप इन दोनों का स्क्वायर करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे, इन दोनों का स्क्वायर करके ऐड करेंगे, इस इक्वेशन में रखेंगे तो ये क्या होगा, सेम आ जाएगा। अगर इसका जितना नंबर आएगा और राइट साइड और लेफ्ट हैंड साइड बराबर होगा। अभी मैं एग्जांपल से आपको बता रहा हूँ। जैसे यहाँ देखो थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन और फोर का स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन, और फाइव का फाइव का स्क्वायर करोगे ट्वेंटी फाइव, मतलब इसको जब जोड़ोगे फाइव और फाइव का स्क्वायर क्या होता है, फाइव स्क्वायर। क्लियर हुआ, इसी को कहते हैं ट्रिपलेट। ठीक है, इसके बाद ऐसे देखो एट का स्क्वायर मैंने किया, फिफ्टीन का स्क्वायर किया, तो एट का स्क्वायर करेंगे सिक्सटी फोर और फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड एट्टी नाइन, और टू हंड्रेड एट्टी नाइन किसका हो जाएगा सेवेंटी का स्क्वायर। तो यहाँ पर देखो ये सेकंड वाला ऐसे थर्ड है। क्लियर है। इसके बाद हम नाइन प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं जो आपकी ये लास्ट प्रॉपर्टी है। ठीक है, तो लास्ट प्रॉपर्टी क्या कहती है, for any natural number m, कोई भी एक नेचुरल नंबर है जिसको हम यम कहा कह रहे हैं और यम ग्रेटर देन वन, और एक यम क्या है, एक से बड़ा है। जैसे यहाँ पर क्या लिखा गया है, two m comma m square minus one m square plus one is a Pythagoras triplet. ये फार्मूला है, किसी भी नंबर का हमको ट्रिपलेट बनाना है तो इस फार्मूले से यूज करके हम उस नंबर का ट्रिपलेट बना सकते हैं। जैसे हम क्या, हमने एग्जाम्पल, अब हमको एग्जाम्पल से आपको मैं बता देता हूँ। जैसे यम का मान कितना लेंगे, फोर, तो इस इक्वेशन में यम का जो यम का मान पुट कर दीजिए या यम की वैल्यू पुट कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा, ट्रिपलेट मिल जाएगा। जैसे देखो टू यम, यम, यम का स्क्वायर माइनस वन, यम का स्क्वायर प्लस वन, ठीक। अब देखो जैसे करेंगे हम ये वैल्यू पुट करेंगे फोर तो यही हमको ट्रिपलेट निकल के आ जाएगा। देखो टू यम, तो ए आपका टू हो गया, यम का मान मैंने फोर रखा तो ए कितना हो गया, एट हो गया। क्लियर। ऐसे यम स्क्वायर माइनस वन, जब यम का मान फोर रखेंगे तो फोर का स्क्वायर करेंगे और उसमें से एक घटा देंगे, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा, एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। ऐसे यम का स्क्वायर प्लस वन, अब यम का स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन और उसमें वन ऐड करेंगे, यम का फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन और प्लस वन करेंगे सेवनटीन, ये आपका ट्रिपलेट हो गया। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो यही आपका ट्रिपलेट होता है। तो उम्मीद करते हैं आपको पूरी प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। ठीक है, जितनी भी प्रॉपर्टी बताया हूँ, कैसे स्क्वायर निकाला जाता है, ठीक है, कैसे हम स्क्वायर पहचानते हैं, हम उन सभी के बारे में आपको अच्छे तरीके से बता दिए हैं। याद रहे आपको जितनी प्रॉपर्टी बताया हूँ सभी प्रॉपर्टी आपको याद होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको कहीं पर भी कोई भी पॉइंट नहीं समझ में आई होगी तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं, जिससे मैं आपको फिर से बताने की कोशिश करूंगा। और उम्मीद करते हैं ऐसी कोई भी पॉइंट इतनी हार्ड नहीं है कि जो आपको समझ में ना आए। तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोग को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए स्टूडेंट, मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। Thank you.